हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gurumantra institute में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ट्वेल्थ क्लास की Physics की ट्वेल्थ क्लास, उसके चौदहवें चैप्टर के इलेक्ट्रॉनिक युक्तियाँ इसका नाम है। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम जानेंगे, क्या-क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो बोर्ड में आ सकते हैं। बोर्ड में आएगा क्वेश्चन तो वो इन्हीं में से आएगा, इनसे बाहर कोई आएगा ही नहीं। लेकिन उससे पहले आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप इस मैसेज को ध्यान से पढ़ें, इस पर क्या लिखा हुआ है वो काम ज़रूर करें, ठीक है। लाइक करें वीडियो को, शेयर करें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ठीक है। और जिनसे सब्सक्राइब है उनसे हमारी खास रिक्वेस्ट है कि वो अधिक से अधिक स्टूडेंट और जोड़ें, ठीक है। अब हम अपने क्वेश्चनों पर आ जाते हैं। क्वेश्चन पहला देखिएगा, क्वेश्चन पहला क्या है। इसमें हमने बारह क्वेश्चन लिए हैं, बारह चाहे लॉन्ग समझ लीजिए चाहे शॉर्ट समझ लीजिए, जो भी हैं सब यही हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, ऊर्जा बैंड क्या है। ऊर्जा बैंड के आधार पर चालक, अचालक तथा अर्धचालकों का वर्गीकरण कीजिए, ठीक है। ऊर्जा बैंड के आधार पर, ठीक है। ऊर्जा बैंड समझ रहे हो ना, एक संयोजी चालन बैंड होता है और एक आपका संयोजी बैंड होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका वो कौन सा है, दूसरा क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है। दूसरा क्वेश्चन है आपका एन टाइप अर्धचालक से क्या तात्पर्य है, इसकी संरचना समझाइए, ठीक है। इसकी संरचना सही है, कुल मिलाकर बताया एन टाइप अर्धचालक क्या है, इसका सचित्र वर्णन करना है आपको, ठीक है। उसके बाद आपका एन टाइप करोगे तो आपका क्या है, पी टाइप भी करना पड़ेगा, ठीक है। एन टाइप भी आ सकता है, पी टाइप भी आ सकता है। इसीलिए हमने दूसरा तीसरा क्वेश्चन आपका रखा है कि पी टाइप अर्धचालक से क्या तात्पर्य है, इसकी संरचना समझाइए। संरचना का मतलब वही है, हमने बना रखी है वीडियो, आप डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी आपको, और नहीं तो प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे आपका physics twelfth part one sorry part two में मिलेगा ये, ठीक है। आगे बात समझ में, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो क्या है देखिएगा, बहुत प्यारा क्वेश्चन है और बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है। इस वाले चैप्टर में से आपका पाँच से सात सात नंबर का सौ परसेंट आएगा, यदि बात ध्यान रखना, ठीक है। तो पीएन संधि डायोड क्या है? पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत तथा उत्क्रम अभिनत का आरेख खींचिए तथा इसे समझाइए। यानी पीएन संधि डायोड का अग्र अभिनत का आरेख बना दीजिए और उत-, उत्क्रम अभिनत का बना दीजिए, ठीक है। आपका इसका पूरा सचित्र वर्णन करना है बहुत प्यार से और इसको सारा कुछ लिखना है इसका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाता है? सरल परिपथ बनाकर क्रियाविधि समझाइए। इसकी क्रियाविधि अभी अभी हमने एक दो दिन पहले कराई थी, वहाँ से पीएन संधि डायोड का अर्ध तरंग भी कराया था और पूर्ण तरंग भी कराया था, वो वहाँ से आप जाके देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम आगे, इसके बाद में पांचवा क्वेश्चन हो गया, पाँच के बाद में आपका ये आपका छठा क्वेश्चन आ गया। देखिएगा स्क्रीनशॉट साथ के साथ लेते रहना इनके स्क्रीनशॉट, ठीक है। तो छठा क्वेश्चन क्या है, पीएन संधि डायोड का पूर्ण तरंग दृष्टकारी के रूप में कैसे प्रयुक्त किया जाता है? सरल परिपथ बनाकर इसकी क्रियाविधि समझाइए, ठीक है। आपको क्रियाविधि और इनका सॉल्यूशन की वीडियो जल्दी से बना दे रहा हूँ, पहले तो मैंने बना ही दिया है, इनके क्वेश्चन की जो रह गए हैं उनकी भी अब बनाऊंगा, ठीक है। आप देखिएगा सातवां क्वेश्चन क्या है, सातवां क्वेश्चन कह रहा है LED, light emitting diode जो होता है, इसका एलईडी का फुल फॉर्म क्या होती है, लाइट इमिटिंग डायोड। एलईडी क्या है, एक परिपथ आरेख खींचिए तथा इसकी क्रियाविधि समझाइए। प्रचलित लैंपों की तुलना में इसके लाभ लिखिए। प्रचलित लैंप यानी कि जो आपकी और जो लाइट होती है जैसे विद्युत बल्ब जो होता है, तो उसकी तुलना में ये क्यों अच्छा है, क्योंकि ये बहुत कम लाइट लेता है और ज़्यादा रोशनी देता है, ठीक है। कम खर्च, खर्चा कम और आमदनी ज़्यादा, ठीक है, खर्चा कम चर्चा ज़्यादा। अब देखिए आठवां क्वेश्चन क्या है, एनपीएन ट्रांजिस्टर तथा पीएनपी ट्रांजिस्टर की क्रियाविधि का वर्णन कीजिए, या तो एनपीएन या पीएनपी ट्रांजिस्टर, ठीक है। इसका सचित्र वर्णन कर देना, आप पूरा याद कर लेना, ठीक है। तो इसमें से आपका आ सकता है, बोर्ड में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नौवां देखिएगा, नौवां क्वेश्चन कैसा है, इसमें से आपका ये जरूर देखने के लिए मिलेगा दो नंबर में, और पाँच पाँच नंबर में ये लॉन्ग मिलेगा। कम से कम इस चैप्टर में से कम से कम नहीं तो पाँच से वो सात से आठ नंबर का मिलता है क्वेश्चन आपको देखने के लिए, ठीक है, और मिलेगा ही मिलेगा, ध्यान रखना ये। OR gate, AND gate, not gate, NAND gate और नॉर गेट, ये पांच गेट हैं जिसमें से तीन आपके मूल गेट होते हैं, ये दोनों संयोजन करके बनाए जाते हैं। इनके ऊपर एक मैंने पूरी वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हो वहाँ पर जाके, ठीक है। तो लॉजिक गेट, लॉजिक प्रतीक और इसका बूलियन व्यंजक, सत्यता सारणी तथा परिपथ आरेख बनाइए। इनमें से कोई एक चीज़ पूछेगा या दो चीज़ पूछ लेगा। ये दो नंबर का क्वेश्चन इसमें से आता है और पाँच नंबर का ये लॉन्ग वाला क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो इसको बहुत प्यार से कर लेना है, ठीक है। एक बार और मैं फिर से बता दूंगा, आप टेंशन ना लो, ठीक है। अब देखिएगा दसवां क्वेश्चन क्या है, जेनर डायोड क्या है, इसका प्रतीक यानी कि प्रतीक या परिपथ चिन्ह बनाइए, ठीक है। जेनर डायोड क्या होता है उसके बारे में लिखना है आपको, ठीक है। और ये देखिएगा ग्यारहवां है डोपिंग। डोपिंग किसे कहते हैं, डोपिंग मैंने चिक चिक के बताई थी आपका, जब मैंने ट्रांजिस्टर अर्धचालक के बारे में बताया था, ठीक है। अर्धचालकों में इम्प्योरिटी मिलाने की जो क्रिया होती है वो डोपिंग कहलाती है, ठीक है। अब देखिएगा और ये विभव प्राचीर, ठीक है। तो ये बारह क्वेश्चंस हैं आपके, इन सभी के आप स्क्रीनशॉट ले लेना। तो ये बारह क्वेश्चन बन गए हैं और इनको बहुत ध्यान से आपको कर लेना है याद, ठीक है। अब इसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे तो ये बारह क्वेश्चन हो गए। अब एक चैप्टर और बचा है आपका, पंद्रहवा पंद्रहवा के क्वेश्चन देने के बाद में फिर हम इनका सॉल्यूशन बनाना स्टार्ट कर देंगे साथ ही साथ जल्दी जल्दी, ठीक है। आप टेंशन ना लो, पे, आपका पेपर में बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं।